नमस्ते, कृतिका किचन में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं लेकर आई हूँ साबुत मूंग की दाल का यह tasty सा नाश्ता, जो कि खाने में काफ़ी Healthy होता है और इस नाश्ते को हम कम तेल में बनाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। ना, साबुत मूंग की दाल का नाश्ता बनाने के लिए मैंने मूंग की दाल को रात भर पानी में भिगो के रखा था ताकि ये अच्छे से भीग जाए। आप चाहें तो दिन में भी इसे पाँच छः घंटे भिगो सकते हैं। अब इसका मैंने पानी निकाल दिया है और इधर लिया है मिक्सर ग्राइंडर, जिसके अंदर मैं ये डाल देती हूँ मूंग की दाल। इसका हमें पेस्ट बनाना है दाल का। आप चाहें तो सिलबट्टे पर भी इसे पीस सकते हैं। अब इसमें मैं मूंग की दाल डाल देती हूँ और साथ ही मैं डालूँगी ये मैंने एक मोटे वाली हरी मिर्च ली है जिसे मैंने काट कर डाल दिया है और थोड़ा सा लिया है अदरक का टुकड़ा, इसे भी डाल देते हैं और साथ ही में डालेंगे थोड़ा सा पानी ताकि ये दाल अच्छी तरीके से एकदम बारीक पिस जाए। ज़्यादा पानी नहीं डालना है, सिर्फ तीन चार चम्मच ही पानी डालेंगे। अब इसे पीस लेते हैं। दोस्तों, दाल को मैंने पीस लिया है, आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से इसे हमें पीस कर तैयार करना है। एकदम बारीक इसका पेस्ट बनाना है, ज़्यादा पतला भी नहीं करना है और ना ज़्यादा इसे गाढ़ा रखना है। इसी तरीके से मैं बाकी की दाल पीस लेती हूँ। तो चलिए दोस्तों, मैंने दाल को पीस लिया है। मैं एक बड़े बर्तन में इस दाल को निकाल लेती हूँ और दूसरे बैच को भी पीस कर निकाल लूँगी। अब इधर लिया है मैंने एक बड़ा भगोना, इसके अंदर डालूँगी मैं दो ग्लास पानी, जिसे मैंने गैस पे चढ़ा लिया है भगोने को। और इस पानी को अच्छे से गर्म कर लेते हैं क्योंकि इसके अंदर रखेंगे हम इडली स्टैंड। दोस्तों, अगर आपके पास इडली स्टैंड नहीं है तो आप इस नाश्ते को कटोरी में भी बना सकते हैं। अब ये इडली स्टैंड को हम ऑयल से ग्रीस कर लेते हैं। इसमें मैंने एक एक बूंद रिफाइंड ऑयल की डाल दी है और इसे अच्छे से ग्रीस कर देंगे। दोस्तों, आप सरसों का तेल या घी का बिल्कुल इस्तेमाल ना करें, रिफाइंड ऑयल से ही इसे ग्रीस करें ताकि जब हम इसमें से इडली निकालेंगे वो अच्छे से इसमें से निकल जाए। अब ये बैटर में से हम थोड़ा बैटर निकाल लेते हैं। जितनी इडली इडली हमें बनानी है उतनी ही उतना ही बैटर हम इसमें से निकाल लेंगे क्योंकि सारे बैटर का हमें अभी यूज़ नहीं करना है। इस बैटर को मैं फ्रीज में रख दूंगी, बाद में इसका यूज़ कर लूँगी। अब इसके अंदर मैं डालूँगी स्वाद अनुसार नमक और इसे मैं अच्छे से मिला देती हूँ। दोस्तों, इस नाश्ते की खास बात यह है कि जितना आप बनाना चाहें उतना बना लें, बाकी का आप बैटर रख दें, ये ख़राब नहीं होता है। दो दिन अच्छी तरीके से ये बैटर चल जाता है। अब इसमें मैंने डाल दिया है आधी चम्मच इनो, आधा सैशे मैंने इनो का डाला है और इसे मैं मिला देती हूँ अच्छे से। इनो मिलाते ही काफ़ी अच्छा ये बैटर फूल गया है। अब देर न करते हुए इस बैटर को हम इडली स्टैंड में फिल कर देंगे। ज़्यादा देर नहीं रखना है। इनो मिलाने के बाद तुरंत ही हम इडली स्टैंड में इसे फिल कर लेंगे और स्टैंड को हम रख देंगे इस भगोनी के अंदर। ये पानी भी अच्छे से बॉयल होने लगा है, काफ़ी बढ़िया गर्म हो गया है। स्टैंड को इसमें रखकर और इसे अच्छे से लीड से कवर कर देते हैं। दोस्तों, इसे हम 20 से 25 मिनट अच्छे से पकने देंगे ताकि ये अच्छे से पक जाए, क्योंकि ये moong dal ki idli है, इसे थोड़ा पकने में टाइम लगेगा। इसे हम 20 से 25 मिनट इसी तरीके से ढककर पका लेंगे। उसके बाद इसे खोलेंगे, बीच में बिल्कुल नहीं खोलेंगे। अगर बीच में आप खोल के देखेंगे तो इडली आपकी पिचक जाएगी, फूलेगी नहीं। अब 25 मिनट हो गए हैं, देख लेते हैं। दोस्तों, काफ़ी अच्छी इडली फूल चुकी है। इसे आप देख सकते हैं इस तरीके से उंगली लगाकर, अगर ये ऊपर से दाल नहीं चिपक रही है तो हमारी इडली एकदम परफेक्ट बन गई है। या आप नाइफ़ की या टूथपिक की हेल्प से इसे देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी ये फूल चुकी है। अब इसे ठंडा होने के बाद इडली स्टैंड में से हम इसे बाहर निकाल लेंगे। दोस्तों, ये खाने में बहुत ही ज़्यादा Healthy होती है और कम तेल में बनकर ये तैयार हो जाती है। लीजिए दोस्तों, sabut mung daal ki idli हमारी बनके तैयार है। इसे आप सांभर के साथ या चटनी के साथ सर्व कीजिए। खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty लगती है, एकदम सॉफ्ट फ्लफ़ी हमारी ये इडली बनके तैयार हुई है। recipe अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू.